अस्सलाम वालेकुम my all viewers, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी ठीक ठाक हूँ। और ये है sehri का टाइम जो मैं आपसे ये व्लॉग शेयर कर रही हूँ। और देखिए sehri के टाइम में इस तरह होता है ना, अगर नीचे की लाइट जला ली जाए और ऊपर की नहीं तो इस तरह से हल्की सी रोशनी आती है जो मुझे काफ़ी ही अच्छा लगता है। और सा सब तो नीचे sehri कर रहे हैं, मैंने थोड़ा सा यहाँ का व्लॉग शूट किया है आप लोगों के सामने, आप लोगों के लिए। तो कुछ इस तरह से नज़र आ रहा है। तो आज का टॉपिक हम इस पे शुरू करेंगे स्टार्ट स्किन के हवाले से, ड्राई स्किन के हवाले से। ड्राई ड्राई स्किन के लिए एक अच्छा सा फार्मूला है जिनका स्किन ड्राई हो गया हो, काफ़ी जो खुश्क हो जाता है, झुर्रियाँ पड़ जाती है, तो उसके लिए ये है कि आप घर में आपकी दूध तो होगा ही होगा, तो चेहरे के लिए अगर इस्तेमाल कर कर रहे हैं तो चेहरे के हस्बे मुताबिक आप दूध ले, दो चम्मच, और उसमें वैसलीन तो होगा आप लोगों के पास, वैसलीन ले और उसमें दूध में मिक्स कर ले और उसे सुबह जब जैसे आप उठ जाते हो ना तो उसको इसका स्क्रब करें, इससे चेहरे को मले इससे एक पाँच मिनट तक, और उसके बाद मुंह धो ले किसी भी फेस वाश से या किसी भी सोप से। डेली आप इस तरह करेंगे ना तो आपका स्किन काफ़ी अच्छा रहेगा। और हाँ, रात के टाइम भी इसको लगा के आप सो सकते हो, लेकिन इसमें दूध होता है तो वो दूध की वजह से आपको थोड़ा सा हिचकिचाहट आएगी आपकी स्किन पे। इसलिए मैंने आपको कहा जैसे सुबह आप उठ जाओ ना, सुबह उठते ही ये मास्क फार्मूला जो है ये इस्तेमाल कर ले, तो है ना अच्छी बात। तो sehri करने के बाद मैं यहाँ पे बैठी हूँ, सब सोए हुए, और मैं अपने रूम में आ गई हूँ। और आप लोगों को तो चले ये वाला नुस्खा भी बता दिया मैंने। अभी एक है ऑयली स्किन के लिए, जो अभी ये मसले सारे ऑयली स्किन के लिए चलेंगे क्योंकि गर्मी आ रही है, पिंपल्स हो जाते स्किन के ऊपर, पिंपल्स आ जाते और ऑयली ऑयली हो जाता है। जो रंग साफ़ रंग वाले भी होते हैं ना गोरे, वो भी काले दिखते हैं, उनका डल हो जाता है। जो काले रंगत वाले होते उनका भी स्किन बिल्कुल ही अजीब सा हो जाता है। तो उसके लिए ये है कि आप बेसन लें और बेसन में मुल्तानी मिट्टी मिलाएं और चेहरे के मुताबिक ना दो टेबल स्पून बेसन और दो टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी। और इसको जो है आप मिक्स कर ले अर अर्क गुलाब के साथ। अगर नहीं हो तो सादे पानी के साथ भी आप कर सकते हैं। मिक्स करने के बाद सुबह के टाइम या दिन के टाइम, रात के टाइम ये एक मास्क जैसा हो जाता है। चेहरे के ऊपर लगा ले, पूरे चेहरे के ऊपर लगा ले। और हाँ, अगर आपके बॉडी के किसी भी हिस्से में पिंपल्स या ऑयली स्किन की वजह से ये सब पड़ रहे हो तो फिर उसी हिस्से पे भी आप इस मास्क को लगा सकते हैं। तो पूरे चेहरे पे लगाने के बाद आप जब ये सूखने पे आए ना तो आप इसे आप अपने चेहरे को वॉश कर दें। तो वो ये आप डेली करें, फिर शुरू के दिनों में एक हफ़्ता करें डेली और उसके बाद हफ़्ते में दो बार किया करें, तो आपका स्किन चमकदार और मुलायम और बच्चों जैसा रहेगा। तो ये दोनों टिप्स मैंने बता दिया, एक ड्राई स्किन के लिए और एक ऑयली स्किन के लिए। तो जब आप इस फार्मूला को इस्तेमाल करें तो काइंडली प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं यतीम बच्चों के लिए एक एक कमरे वाला घर बना सकूं, वो अपनी माँ और अपने बच्चों के साथ रह सकें, माँ अपने बच्चों के साथ रह सकें। बस मैं यही चाहती हूँ, क्या पता यूट्यूब से ही मैं इनकी मदद कर सकूँ। तो आप लोग मुझे बताइए, आप sehri ke Baad कब सोते हैं और क्या होता है। मैं तो sehri ke Baad फिर सो जाती हूँ और आज मुझे neend nahi ari थी तो मैं इसी तरह से बैठी हुई थी, कभी मोबाइल चेक कर रही थी, कभी टीवी देख रही थी, फिर मैं आठ बजे सोई हूँ। क्या आप लोगों के साथ इस तरह होता है कि कभी-कभी आप लोगों को neend nahi आती तो आप इस तरह हो जाते हो? तो मेरे साथ भी इसी तरह हुआ, तो मैंने सोचा चले sehri का भी, sehri ke Baad का मंज़रात भी आप, मंज़र भी आप सबके साथ मैं शेयर कर सकूँ, कर लूँ। तो sehri ke Baad ये मंज़र है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। सब सोए हुए अपने अपने रूम में और मैं जागी हुई हूँ। तो ऐसा होता है, इंसान है, कभी neend आती है, कभी नहीं आती, कभी क्या होता है कभी क्या नहीं ना, इस तरह से ही होता रहता है। आप मुझे बताइए, आप लोगों के साथ ऐसा हुआ है कभी? मुझे भी समझ नहीं आ रही थी कि मुझे क्यों neend nahi ari है। तो ये है कि जब मैं छोटी थी तो मुझे काफ़ी डर लगता था बचपन में। फिर थोड़ी बड़ी भी हो गई तब भी मुझे डर लगता था। और ये पाँच छः सालों से मैंने डर हटाया हुआ है, पाँच छः साल से ज़्यादा हो चुका है टाइम। अब मुझे डर नहीं लगता है, मैं अपने रूम में सो भी जाती हूँ। और इसी तरह से देखिए आपके सामने अंधेरे में वीडियो भी बना रही थी, ऊपर नीचे भी जाती हूँ। तो डर डर एक ऐसी चीज़ है ना कि उसको हटा देना चाहिए। डर एक फ़जूल चीज़ है, टाइम वेस्ट करती है, क्योंकि जो चीज़ें नहीं होती उसको आप लोग ज़हन में लाते हो कि देखो अभी कोई आ जाएगा, खा लेगा तुम्हें, या ऐसी होगा या ऐसा चेहरा होगा। ऐसा कुछ नहीं होता। डरना इंसान से चाहिए, क्योंकि इंसान सब कुछ कर सकता है। आपके घर आके आपको मार भी सकता है, बाहर किडनैपिंग भी हो सकती है, सब कुछ तो इंसान ही कर सकता है। ये जिन भूत वगैरह जो होते हैं ये बच्चों को डराने के लिए माँ बाप बोलते। तो ये सब चीज़ें ज़हन से हटा दे तो आप लोग अपनी ज़िंदगी अच्छे कर सकेंगे। बड़े बड़े लोगों को मैंने देखा है वो काफ़ी डरते, काफ़ी डरते हैं वो लोग, काफ़ी। ये भी नहीं कि बच्चे होते, शादीशुदा माँ बाप जो होते वो भी डरते। तो ये चीज़ें हटा देना चाहिए अपने माइंड से, तो जितनी ज़िंदगी अच्छी तरीके से गुज़र जाएगी। तो अभी हो गया है, ये अफ्तारी का टाइम होने वाला है, तो बस।